जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वह है पौधों के संबंध में सबसे बड़ा तथा छोटा। इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जो भी क्वेश्चंस लिए गए हैं सारे इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड हैं। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो सबसे बड़ा पुष्प जो होता है उसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी, रैफ्लेसिया ओर्नोल्डाई। रैफ्लेसिया ओर्नोल्डाई जो है सबसे बड़ा पुष्प होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे सबसे छोटा पुष्प कौन सा होता है? सबसे छोटा पुष्प कौन सा होता है? जो सबसे छोटा पुष्प होता है वो होता है वुल्फिया। वुल्फिया जो होता है पौधों में सबसे छोटा पुष्प होता है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे कठोर लकड़ी किसकी है? सबसे कठोर लकड़ी किसकी है? तो सबसे कठोर लकड़ी जो होती है वो होती है हार्टबिकिया बाइनेटा। हार्टबिकिया बाइनेटा की सबसे कठोर लकड़ी होती है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे हल, हल्की लकड़ी किसकी है? पौधों में सबसे हल्की लकड़ी किसकी है? तो सबसे हल्की लकड़ी जो होती है वो होती है ओक्रोमा लैकोपस। ओक्रोमा लैकोपस की जो लकड़ी होती है वो सबसे हल्की लकड़ी होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा आवृतबीजी वृक्ष कौन सा है? सबसे बड़ा आवृतबीजी वृक्ष कौन सा है? तो सबसे बड़ा आवृतबीजी वृक्ष जो होता है वो होता है यूकेलिप्टस। यूकेलिप्टस जो होता है वो सबसे बड़ा आवृत आवृतबीजी वृक्ष होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा कौन सा है? सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा कौन सा होता है? तो सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा जो होता है वो होता है लेमना। लेमना जो है वो सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा होता है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी लेमना। लेमना जो होता है सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे लंबा वृक्ष कौन सा है? सबसे लंबा वृक्ष कौन सा होता है? तो सबसे लंबा वृक्ष जो है वो होता है सिकोया। सिकोया का जो वृक्ष होता है वो सबसे लंबा वृक्ष होता है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी सिकोया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा बीज किसका है? सबसे बड़ा बीज किसका होता है? तो सबसे बड़ा बीज जो होता है वो होता है लोडोसिया। लोडोसिया का जो होता है वो सबसे बड़ा बीज होता है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी लोडोसिया। लोडोसिया का जो बीज होता है वो सबसे बड़ा बीज होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा बीज किसका है? सबसे छोटा बीज किसका है? पौधों में सबसे छोटा बीज किसका होता है? तो सबसे छोटा बीज जो होता है वो होता है आर्किड। आर्किड का जो पौधा होता है उसका बीज जो होता है वो सबसे छोटा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, सबसे बड़ा बीजांड किसका है? सबसे बड़ा बीजांड किसका होता है? तो सबसे बड़ा बीजांड जो होता है वो होता है साइकस। साइकस का जो बीजांड होता है वो सबसे बड़ा होता है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे bada patti किसका है? सबसे bada patti किसका होता है पौधों में? तो सबसे bada patti जो होता है वो होता है विक्टोरिया रिजिया। विक्टोरिया रिजिया का जो पत्ती होता है वो सबसे बड़ा होता है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन सी विक्टोरिया रीजिया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटी पादप कोशिका कौन सा है? सबसे छोटी पादप कोशिका कौन सा है? तो सबसे छोटी जो पादप कोशिका होती है वो होती है माइक्रोप्लाज्मा। माइक्रोप्लाज्मा जो है वो सबसे छोटी पादप कोशिका होती है। इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी माइक्रोप्लाज्मा। माइक्रोप्लाज्मा सबसे छोटी पादप कोशिका होती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे लंबा गुणसूत्र किसका है? सबसे लंबा गुणसूत्र किसका होता है? तो सबसे लंबा जो गुणसूत्र होता है वो होता है ट्राइलियम। ट्राइलियम का जो पौधा होता है उसका जो गुणसूत्र होता है सबसे लंबा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, सबसे छोटा गुणसूत्र किसका है? सबसे छोटा गुणसूत्र किसका होता है? तो सबसे छोटा गुणसूत्र जो होता है वो शैवाल। शैवाल का जो होता है, शैवाल का जो पेड़ होता है वो सबसे छोटा गुणसूत्र होता है इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा गुणसूत्र वाला पौधा कौन सा है? सबसे सबसे ज्यादा गुणसूत्र वाला पौधा कौन सा है? तो सबसे ज्यादा गुणसूत्र वाला जो पौधा होता है वो होता है ऑफियो ऑफियो ऑफियोग्लोसम। ऑफियोग्लोसम का जो पौधा, पौधा होता है वो सबसे ज्यादा गुणसूत्र होता है। ऑफियोग्लोसम का जो पौधा होता है उसमें सबसे ज्यादा गुणसूत्र होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, सबसे बड़ा फल कौन सा है? सबसे बड़ा फल कौन सा होता है? सबसे बड़ा फल कौन सा है? तो सबसे बड़ा फल जो होता है वो लोडोसिया। लोडोसिया का जो फल होता है वो सबसे बड़ा होता है पौधों में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, सबसे छोटा शैवाल कौन सा है? सबसे छोटा शैवाल कौन सा होता है? तो सबसे छोटा जो शैवाल होता है वो होता है क्लेमा क्लेमाइडोमोनास। क्लाइमे क्लाइमाइडोमोनास का जो शैवाल होता है वो सबसे छोटा होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन, सबसे छोटा सबसे बड़ा शैवाल कौन सा है? सबसे बड़ा शैवाल कौन सा है? तो सबसे बड़ा शैवाल, शैवाल जो होता है वो होता है माइक्रोसिस्टियस। माइक्रोसिस्टिस माइक्रोसिस्टिस का जो शैवाल होता है वो सबसे बड़ा शैवाल होता है। अब चलिए एक बार फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। सबसे बड़े पुष्प की बात करें तो रेफ्लेसिया और नोल्डाई के सबसे बड़ा पुष्प होता है। सबसे छोटा पुष्प जो होता है वो होता है वुल्फिया। सबसे कठोर लकड़ी जो होती है वो होती है हार्डविकिया बाइनेटा। सबसे हल्के हल्की लकड़ी जो होती है वो होती है ओक्रोमा लेगोपस। सबसे बड़ा आवृत वृक्ष, आवृतबीजी वृक्ष जो होता है वो यूकेलिप्टिस होता है। सबसे छोटा आवृतबीजी पौधा जो होता है वो लेमना का होता है। सबसे लंबा वृक्ष जो होता है वो सिकोया होता है। सबसे बड़ा बीज जिसका होता है वो होता है लोडोसिया। सबसे छोटा बीज जो होता है उसका होता है आर्किड। सबसे बड़ा बीजांड जो होता है होता है साइकस का। सबसे bada patti जो होता है वो होता है विक्टोरिया रिजिया का। विक्टोरिया रिजिया का रिजिया का सबसे bada patti होता है। सबसे छोटी पादप कोशिका जो होती है होती है माइक्रोप्लाज्मा। सबसे लंबा गुणसूत्र जो होता है तो ट्राइलियम। ट्राइलियम का जो ट्राइलियम पौधे का गुणसूत्र सबसे लंबा होता है। सबसे छोटा गुणसूत्र जो होता है तो शैवाल का होता है। सबसे ज्यादा गुणसूत्र वाला पौधा जो होता है वो होता है आर्कियोग्लोसम का। सबसे बड़ा फल जो होता है वो होता है लेडोसिया। सबसे छोटा शैवाल जो होता है वो माइक्रोसिस्टिस। और सबसे बड़ा शैवाल जो होता है, सबसे बड़ा शैवाल जो होता है, सॉरी, सबसे बड़ा शैवाल जो शैवाल जो होता है वो होता है माइक्रोसिस्टिस। और सबसे छोटा शैवाल जो होता है वो होता है क्लेमाइडोमोनास। इसका सबसे छोटा शैवाल होता है। तो हाँ, आज के वीडियो से क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना है। आज के वीडियो से क्वेश्चन है, सबसे छोटी पादप कोशिका कौन सा है? सबसे छोटी पादप कोशिका कौन सा है? सबसे छोटी पादप कोशिका कौन सा है? इसका राइट आंसर होगा उसके बारे में, इसका जो भी राइट आंसर होगा राइट आंसर होगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। साथ साथ में वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी जरूर बताइएगा। हाँ, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसका फ्री पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप चाहें तो वहां से इसका फ्री पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मिलते एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।